प्रतिबिंबित हो रही है। तो इस तरह वाणी की स्वतंत्रता पर इतना भार दिया है Naresh Mehta ने कि इसकी चर्चा किए बिना Pravad Parva की समीक्षा, Pravad Parva पर चर्चा सफल नहीं होगी। राम कहते हैं कि गुंगेपन से श्रेयस है वाचालता। लक्ष्मण से कहते हैं कि गुंगेपन से श्रेयस है वाचालता, कि मनुष्य को गूंगा नहीं होना चाहिए। अगर वह गूंगा होता है तो उसके सारे अधिकार छीन लिए जाते हैं और वह अपने अधिकार को प्राप्त नहीं कर सकता, क्रांति नहीं कर सकता। बहुत से राज्य में राजा यही करता है कि जनता को मूक बना कर रखता है, उसकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगा देता है ताकि न वह बोलेगा, न क्रांति होगी, न विद्रोह होगा और उसकी सत्ता सुरक्षित रहेगी। तो राम कहते हैं कि मूक, गुंगेपन से श्रेयस है वाचालता, यानी आदमी को वाचाल होना चाहिए, गूंगा नहीं होना चाहिए, अन्यथा वह अपना सारा अधिकार खो देगा और वह प्रासंगिक नहीं रह पाएगा। Naresh Mehta भाषा के संदर्भ में बात करते हैं कि भाषा केवल मनुष्य के ही पास है, चाहे वह देव भाषा हो या माटी भाषा। देव भाषा का मतलब है संस्कृत और माटी भाषा का मतलब है लोक भाषा, जो माटी से जुड़ी हुई भाषा है, हमारे दैनिक बोलचाल की भाषा, उसे माटी भाषा कहा है इन्होंने। और यह भी कहा है कि जिस दिन मनुष्य की भाषा छीन ली जाएगी वह इतिहास का सबसे दुर्भाग्यपूर्ण दिन होगा। भाषा पर, अभिव्यक्ति पर Naresh Mehta बहुत भार देते हैं। और राम यह भी कहते हैं लक्ष्मण से कि जिस दिन मनुष्य की भाषा छीन ली जाएगी उस दिन हमारे काव्य जिह्वा विहीन हो जाएंगे, हमारी संस्कृति जिह्वा, जिह्वा विहीन हो जाएगी, हमारा उपनिषद, हमारे शास्त्र, पुराण सब कुछ अभिव्यक्ति विहीन हो जाएगी और हम जिह्वा विहीन हो जाएंगे, हमारी सारी संस्कृति जिह्वा विहीन हो जाएगी। इसलिए ज़रूरी है कि भाषा को बचाए रखना और उस भाषा को के माध्यम से हम अपने भावों की अभिव्यक्ति, आ, करें, यह उनके लिए काम में है। मतलब उस पर प्रतिबंध नहीं होना चाहिए। अगर प्रतिबंध होता है तो प्रजातंत्र का कोई मतलब नहीं, इमरजेंसी का सारा संदर्भ यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो रहा है। Naresh Mehta यह भी कहते हैं कि भाषा के द्वारा प्रकाश आकाश से अवतरित होता है।
भाषा की तुलना प्रकाश से की है और हमारी संस्कृति में, भारतीय संस्कृति में भाषा को बहुत महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। भाषा को प्रकाश से तुलना, प्रकाश से तुलना की गई है भाषा की बृहदारण्यक उपनिषद में। और मैं समझता हूँ कि वहाँ से Naresh Mehta ने यह बात ग्रहण की है, वहाँ से उन्होंने प्रभाव ग्रहण किया है। बृहदारण्यक उपनिषद में एक प्रसंग आता है जिसमें राजा जनक और याज्ञवल्क्य का संवाद है। राजा जनक पूछते हैं याज्ञवल्क्य से कि बताइए कि वह कौन सी शक्ति है जिसके प्रकाश में मनुष्य कर्म में प्रवृत्त होता है और वह रोशनी प्राप्त करता है। तो याज्ञवल्क्य कहते हैं कि वह सूर्य का प्रकाश है। अगर सूर्य का प्रकाश अस्त हो जाए तो, तो याज्ञवल्क्य कहते हैं तो चंद्रमा के प्रकाश में वह कर्मरत होगा और वह प्रेरणा प्राप्त करेगा। लेकिन वो कहते हैं अगर चंद्र भी अस्त हो जाए, उसका भी प्रकाश समाप्त हो जाए तो, तो याज्ञवल्क्य कहते हैं तब मनुष्य अग्नि के प्रकाश में कर्मरत होगा और कर्मठ बनेगा, वह प्रकाश प्राप्त करेगा। लेकिन याज्ञ, लेकिन जनक ये जानते हैं कि आसुरी शक्तियाँ इतनी प्रबल होती हैं कि वह अग्नि के प्रकाश को भी समाप्त कर सकती हैं। तो उनके मन में संदेह है कि अगर अग्नि का प्रकाश और उसका ताप भी अगर समाप्त हो जाए तब, तो याज्ञवल्क्य कहते हैं तब मनुष्य उस अंधेरे में वाणी के द्वारा, यानी भाषा के द्वारा, वाक के द्वारा एक दूसरे को पुकार कर एक दूसरे का हाथ थामेगा, सहारा प्राप्त करेगा और प्रकाश प्राप्त करेगा। तो भाषा में एक प्रकाश है जो हमारी संस्कृति इसको साबित करती है और उदाहरण याज्ञवल्क्य और जनक का है, उसमें ये बात पूरी तरह से प्रतिबिंबित होती है। और राम, ये Pravad Parva के जो राम हैं, वो जो कहते हैं कि आकाश से, भाषा से आकाश से प्रकाश धरती पर अवतरित होता है, ये उसी संदर्भ से जुड़ता है बृहदारण्यक उपनिषद से। तीसरी महत्वपूर्ण बात इस Pravad Parva की है, वो ये है कि इसमें राम राजद्रोह और देशद्रोह की नई व्याख्या करते हैं, वो राजधर्म की नई व्याख्या करते हैं। जब लक्ष्मण ये कहते हैं कि सीता की पवित्रता पर जब धोबी ने उंगली उठाई, तर्जनी उठाई, तो यह राजद्रोह है। लेकिन राम कहते हैं कि राजद्रोह नहीं है, ये राष्ट्रद्रोह नहीं है, क्योंकि राजद्रोह और राष्ट्रद्रोह व्यक्ति के खिलाफ नहीं होता।
उसने जो तर्जनी उठाई है धोबी ने, वह व्यक्ति के खिलाफ उठाई है, राम के खिलाफ उठाई है, सीता के खिलाफ उठाई है। और सीता और मैं ये राष्ट्र या राज्य के पर्याय नहीं हैं, हम व्यक्ति हैं। आप देखें कि यहाँ पर राम किस तरह से अपने को देवता न मानकर एक सामान्य व्यक्ति के रूप में, एक राष्ट्र के नायक के रूप में, लेकिन राष्ट्र के पर्याय के रूप में अपने को पेश नहीं करते। यही तो है कि Naresh Mehta ने राम के ईश्वरत्व रूप को हटा दिया है और मनुष्य के रूप में प्रस्तुत किया है। उनका ये कहना है कि व्यक्ति राष्ट्र का पर्याय नहीं होता, और रावण का संदर्भ देकर कहा उन्होंने कि रावण राष्ट्र का पर्याय बन गया था। और यह बात फिर इमरजेंसी पर लागू होती है कि इमरजेंसी में भी जो शासिका थी वह राष्ट्र का पर्याय बन गई थी, राज्य का पर्याय बन गई थी। और जिस पर नागार्जुन ने कहा था, इंदू जी इंदू जी क्या हुआ आपको, बेटे को याद रखी भूल गई बाप को, और बहुत सारे संदर्भ हैं। तो Naresh Mehta इस इमरजेंसी का विरोध कर रहे हैं। इमरजेंसी में जो फासिस्ट तानाशाही है उस फासिस्ट तानाशाही का विरोध कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो बात कह रहे हैं वो रावण के माध्यम से कह रहे हैं, क्योंकि रावण भी राष्ट्र का पर्याय बन गया था, राज्य का पर्याय बन गया था, और वो जो कुछ भी करता था वो अपने लिए करता था और प्रजा उससे नाखुश थी। और यही बात इमरजेंसी में भी थी कि प्रजा नाखुश थी। कितने लाख लोग जेल की सीखचों में बंद हो गए थे और उसके सारे अधिकार छीन लिए गए थे। तो राजद्रोह और राष्ट्रद्रोह की नई व्याख्या करते हैं, राजधर्म की नई व्याख्या करते हैं राम। और धोबी द्वारा जो उंगल तर्जनी उठाई गई है उसको असहमति मानते हैं कि एक व्यक्ति के खिलाफ वो असहमति है, और असहमति कभी भी राष्ट्रद्रोह नहीं है, वह राजद्रोह नहीं है, वह व्यक्ति के खिलाफ असहमति है। इसलिए उसकी अभिव्यक्ति पर हमें पाबंदी नहीं लगानी चाहिए, उसकी अभिव्यक्ति को हमें सुरक्षित रखनी चाहिए। अगर हम ऐसा करते हैं तो यह ठीक नहीं है। इस Pravad Parva में राम न्याय व्यवस्था के संदर्भ में जो बातें कही हैं वो आज के प्रजातंत्र के संदर्भ में बहुत महत्वपूर्ण है। न्याय व्यवस्था को हमेशा स्वतंत्र होना चाहिए, उस पर किसी व्यक्ति विशेष का प्रभाव नहीं होना चाहिए। अगर हम उस पर व्यक्ति विशेष का प्रभाव रहता है तो न्याय व्यवस्था सही नहीं हो सकती। यह न्याय व्यवस्था रावण के समय में भी सही नहीं थी। और बात रावण के संदर्भ में कह रहे हैं राम, लेकिन यह बात इमरजेंसी पर लागू हो रही है। इसे बार बार हमें बताना पड़ता है ताकि तभी हम आधुनिकता से इसको हम जोड़ सकते हैं। न्याय व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए जिसमें किसी का पक्षपात न हो। तो राम ये कहते हैं कि न्याय स्वार्थ संबंधों से ऊपर होना चाहिए। स्वार्थ संबंधों से जब ऊपर होगा, हम निर्लिप्त होंगे, तभी किसी के भाग्य का निर्णय कर सकते हैं, अन्यथा वह पक्षपातपूर्ण निर्णय होगा। लक्ष्मण से कहते हैं राम कि राजा या न्याय संबंध नहीं होता, सत्ता के गोमुख पर बैठकर उसके सारे शक्ति जलों को अपने ही अभिषेक के लिए संचित करना, यह कौन सा दर्शन है लक्ष्मण? सत्ता के गोमुख पर बैठकर, गोमुख एक बहुत ही पवित्र चीज है जहां से गंगा निकलती है और वो सबको प्राप्त होती है, लेकिन कोई उस गोमुख पर ही बैठकर अगर सारे जल को अपने अभिषेक के लिए संचित कर ले, उसी तरह सत्ता के गोमुख पर बैठकर सारे शक्ति जलों को अपने लिए वो इकट्ठा कर ले, तो यह अमानवीय है, यह न्यायपूर्ण नहीं है। इसलिए राम कहते हैं कि निर्वेद की स्थिति में सही निर्णय होता है। निर्वेद की स्थिति में, निर्वेद शांत रस का स्थायी भाव है। निर्वेद एक ऐसी स्थिति है जिसमें हमारा मन बिल्कुल शांत हो जाता है, हमारा चित्त बिल्कुल सात्विक बन जाता है, हमारी स्थितियां जो हैं, मन स्थिति, वह बिल्कुल निर्लिप्त बन जाती है। और इस निर्लिप्तता की स्थिति में जब हम निर्णय करते हैं तो वह पक्षपातपूर्ण नहीं होता। इसलिए निर्णय के लिए वो निर्वेद की भूमि पर किसी भी शासक को, किसी भी न्यायाधीश को आने की बात करते हैं। लेकिन आज हम देख रहे हैं तो राम रावण के संदर्भ में भी यही बात है कि उस समय भी जो निर्णय दिया जाता था वह तमस की स्थिति में सात्विक वृत्तियों से प्रेरित होकर नहीं, इमरजेंसी में भी यही स्थिति थी। इसलिए राम उस निर्वेद की भूमि पर बात करते हैं कि उस पर हमें निर्णय देने की ज़रूरत है। एक महत्वपूर्ण बात जो पहले करनी चाहिए थी वो छूट गई, वो ये है कि नए ढंग से इतिहास लेखन की बात राम करते हैं। नए ढंग से इतिहास लेखन, वो इस रूप में कि अब तक का जो इतिहास रहा है वह राजाओं महाराजाओं का इतिहास रहा है, उसकी तानाशाही का, उसके विजयोन्माद का, उसकी लड़ाइयों का इतिहास रहा है और उसमें सत्ता पक्ष ही महत्वपूर्ण होता रहा है। उसमें जो मनुष्य की आम जन की स्थितियां थी वो नहीं के बराबर थी और उसमें उपेक्षित रहा है, सत्य उपेक्षित होता रहा है। इसलिए राम कहते हैं कि हमें उदात्तता के आधार पर, खड्ग से नहीं, उदात्तता से, मानवीय उदात्तता से इतिहास लिखा जाना चाहिए। अगर हम मानवीय उदात्तता से इतिहास लिखते हैं तो ये सही होगा, क्योंकि जो आम जन है वह उसमें उपेक्षित नहीं होगा। आम जन के माध्यम से जो सत्य प्रकट हो रहा है वह उपेक्षित नहीं होगा। सत्य का प्रकटीकरण केवल बड़े पुरुष, केवल इतिहास पुरुष या केवल उपनिषद पुरुष से नहीं होता, बल्कि आम जन भी इतिहास की अभिव्यक्ति कर सकता है। इसलिए आम जन को इतिहास में स्थान देना चाहिए, सर्वहारा को इतिहास में स्थान देना चाहिए। ये बात मार्क्स की स्थापना है जो हमें दिखाई देती है। इस काव्य में राम का जो अहम है वह पिघल चुका है। राम का अहम पिघल चुका है। राम लोकोन्मुख बन गए हैं। और Naresh Mehta इस काव्य में जो बात कहते हैं, समरस स्थिति, यानी राजा और प्रजा के बीच में एक समरस स्थिति पैदा करने की बात करते हैं। और यही बात हम देखते हैं कि कामायनी में प्रसाद कर रहे हैं। प्रसाद ये कहते हैं, समरसता है संबंध बनी अधिकार और अधिकारी की। यहाँ पर राम भी उसी समरसता की बात करते हैं कि राजा और प्रजा के बीच जब तक समरस स्थिति पैदा नहीं होगी तब तक राज्य की न्याय व्यवस्था सही नहीं होगी। और इस तरह से इतिहास लेखन के प्रति Naresh Mehta की एक नई दृष्टि है। वो ये भी कहते हैं कि इतिहास को वनस्पतियों की तरह, इतिहास को वनस्पतियों की तरह धरती की शोभा और उसकी गंध होने दो। जिस तरह से वनस्पति धरती की शोभा है, उसी तरह से इतिहास भी अगर धरती की शोभा बन जाए, धरती का हर व्यक्ति, चाहे वह महापुरुष हो या आम पुरुष हो, वो भी अगर उसका हिस्सा बन जाए, तब इतिहास सार्थक होगा, इतिहास लेखन सार्थक होगा। और इतिहास केवल राजाओं तक सीमित नहीं होना चाहिए। इतिहास को अगर राजमहल की राजभित्तियों के अंदर कैद कर दें तो वह इतिहास गुलाम बन जाएगा। इतिहास को स्वतंत्र होना चाहिए, इतिहास को बिल्कुल स्व-, स्वतंत्र होना चाहिए, उसे किसी का गुलाम नहीं होना चाहिए। निष्कर्ष के रूप में हम ये कह सकते हैं कि राम का जो मिथक Naresh Mehta ने Pravad Parva में प्रस्तुत किया है, इसमें क्या नया है और क्या पुराना है। तो हम कह सकते हैं कि Pravad Parva में राम के राम के मिथक में जो नया है वह है गीता के असंग कर्म की आलोचना, नए ढंग से इतिहास लेखन की परिकल्पना, व्यक्ति स्वातंत्र की बात करना ये नया है। राजद्रोह, राष्ट्रधर्म और राष्ट्रद्रोह की नई व्याख्या करना यह नया है। निर्वेद की भूमि पर निर्णय देना यह नया है। लेकिन इतने सारे नए संदर्भ होने के बावजूद राम सीता को वनवास दे ही देते हैं, यह नया नहीं है। तो यहाँ प्रश्न उठता है कि क्या इतनी नई बातें कहने के बावजूद उसे जो वनवास दिया गया सीता को, तो क्या ये उचित होना चाहिए? तो प्रश्न है, तो इसका उत्तर ये हो सकता है कि अगर उसे राम वनवास दे देते तो मिथक औंधे मुंह गिरता, मिथक की हत्या होती, मिथक टूटता।